नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा भारत की नई शिक्षा नीति के बारे में। new education policy 2020 का हम विश्लेषण करेंगे। इसके सभी मेजर पॉइंट्स मैं आपको बताऊंगा, साथ ही साथ उन पॉइंट्स के क्रिटिसिज्म क्या हो रहे हैं इनकी चर्चा भी हम करेंगे। अगर आपने अभी तक StudyIQ को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन भी जरूर दबाएं ताकि आप कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो मिस ना करें। अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो मुझे ट्विटर, इंस्टाग्राम या फेसबुक पर इन आईडीज पे फॉलो कर सकते हैं। मेरे सभी लेक्चर्स के अपडेट्स यहाँ प्राप्त हो जाएंगे और पीडीएफ आप इस टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप सिविल सेवा परीक्षा यानी ias exam की तैयारी करना चाहते हैं तो StudyIQ app डाउनलोड कीजिए अपने मोबाइल फोन पर और UPSC स्मार्ट कोर्स को उसमें अवेल कीजिए। ये कोर्स StudyIQ की फैकल्टीज के द्वारा बनाया गया है और इस पर ईएमआई ऑप्शंस भी अवेलेबल हैं। भारत में आज़ादी के बाद तीन शिक्षा नीतियां बनाई जा चुकी हैं। सबसे पहली बनाई गई थी सन 1968 में, सेकंड वाज इन 1986 सन 1986 में, जिसे थोड़ा सा मॉडिफाई किया गया था 1992 में, इसीलिए कई जगह आप इसको इस तरह से लिखा हुआ पाएंगे, शिक्षा नीति 86/92। ये भारत की तीसरी Education Policy है। 2020 में क्योंकि ये कैबिनेट के द्वारा अप्रूव करी गई, इसीलिए अब हम इसे Education Policy 2020 कहेंगे, या फिर अब मैं इसे इस लेक्चर में आगे अब्रीविएट करूंगा NEP के तौर पर, ओके, new education policy. तो हालांकि ये पॉलिसी 5 साल से बन रही थी, इसका ड्राफ्ट पिछले साल 2019 मई में सरकार ने पब्लिक कर दिया था। उस पर सुझाव मांगे गए थे जनता के, लगभग 1,25,000 कुछ सुझाव आए हैं अकॉर्डिंग टू एचआरडी मिनिस्ट्री, और उन सुझावों को भी इनकॉर्पोरेट किया गया है इस फाइनल ड्राफ्ट में। एक बात मैं यहां पर ऐड करना चाहता हूं, 31 जुलाई की शाम को जब मैं ये लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूं उस वक्त तक मानव संसाधन विकास मंत्रालय की वेबसाइट पर Education Policy का फुल ड्राफ्ट यानी कि फुल पॉलिसी पब्लिश नहीं करी गई है। लगभग 300 पेज की ये पॉलिसी होगी, अभी तक तो नहीं आई है। ऐसा अनुमानित है कि 1 या 2 अगस्त को ये अपलोड कर दी जाएगी। अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं तो मैंने सारी जानकारी अपनी बेस करी है एचआरडी मिनिस्ट्री की वेबसाइट पर ही अपलोड किए गए एक 66 पेज के डॉक्यूमेंट पर। ये जो 66 पेज का डॉक्यूमेंट है ये एक तरह से समरी है पूरी Education Policy का, लेकिन जो एक्चुअल पॉलिसी है वो लगभग 300 पेज की होगी। लेकिन इस 66 पेज में भी हमें बहुत सारी जानकारियां मिलती है और उसी के बेसिस पर हम इस पॉलिसी को डिस्कस करेंगे। तो यहां इस वीडियो को मैंने डिवाइड किया है 6 हिस्सों में, क्योंकि ये 6 मेजर, अ, पॉइंट्स हैं जहां पर बदलाव लाए जाएंगे। पहला होगा स्कूली शिक्षा, दूसरा है किस भाषा में पढ़ाई होगी, लैंग्वेज, तीसरा है उच्च शिक्षा, हायर एजुकेशन, चौथा टेक्नोलॉजी इन एजुकेशन, पांचवा फाइनेंस और लास्ट है इंप्लीमेंटेशन। इसमें भी हमारा मेन फोकस रहेगा इन तीन पर, क्योंकि सबसे ज्यादा यही तीन अफेक्ट हो रहे हैं। सबसे पहले बात करेंगे स्कूली शिक्षा के बारे में। तो स्कूल का अभी तक का जो पैटर्न होता था वो था 10+2, यानी कि 10 साल कक्षा 1 से कक्षा 10 तक सभी स्टूडेंट्स कॉमन सब्जेक्ट पढ़ते थे और आखिरी के 2 साल उन्हें स्पेसिफिक सब्जेक्ट पढ़ने होते थे, जैसे आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस। अब इस पैटर्न को डिवाइड करके कर दिया गया है five plus three plus three plus four format. तो यहां पर आप इस ग्राफिक की मदद से समझिए, पहले क्या होता था कि 10 साल कॉमन पढ़ाई, फिर 2 साल की स्पेसिफिक सब्जेक्ट की पढ़ाई, तो ये कहलाता था ten plus two system. I am sure जो भी लोग ये वीडियो देख रहे होंगे इस वक्त, वो या तो टेन प्लस टू में होंगे या फिर टेन प्लस टू के माध्यम से ही आगे पास हुए होंगे। अब पैटर्न किस प्रकार से होगा? 5 साल का फाउंडेशनल स्कूल, 3 साल का प्रिपरेटरी स्कूल, 3 साल का मिडिल स्कूल और 4 साल का सेकेंडरी स्कूल। अब इसमें हम बात करते हैं इंडिविजुअली हर स्टेज पर कितने साल की क्या पढ़ाई होगी। तो देखिए, फाउंडेशनल स्टेज में होंगे 5 साल, इनमें से 3 साल तो होंगे प्री प्राइमरी के और 2 साल होंगे कक्षा 1 और कक्षा 2 के। अभी तक गवर्नमेंट स्कूल में ये 3 साल वाली पढ़ाई नहीं होती थी। गवर्नमेंट स्कूल्स में डायरेक्ट एडमिशन क्लास 1 से होता था। हालांकि अगर आप प्राइवेट स्कूल से पढ़े हैं तो आपने जरूर किंडरगार्टन या नर्सरी जैसी कक्षाओं में पढ़ाई करी होगी, तो वो वाले जो 3 साल हैं अब स्कूल्स, गवर्नमेंट स्कूल्स में भी ऐड किए जाएंगे। तो अब ये जो स्ट्रक्चर है ये फॉर्मलाइज हो गया है कि 3 साल का प्री प्राइमरी और फिर 2 साल का कक्षा 1 और कक्षा 2, ये कहलाएगा foundation stage. Second stage will be preparatory stage, जिसमें 3 साल की पढ़ाई है कक्षा 3 से कक्षा 5। तीसरा स्टेज होगा मिडिल स्टेज या मिडिल स्कूल, इसमें कक्षा 6 से कक्षा 8 तक, यानी कि ये एक तरह से माध्यमिक शिक्षा हो गई। जो उत्तर भारत के स्टूडेंट्स हैं वो माध्यमिक स्कूल के नाम से इस स्टेज को जानते होंगे। चौथा है सेकेंडरी। सेकेंडरी स्टेज में 4 साल की पढ़ाई है, क्लास 9 से क्लास 12 तक की। और एक इंपॉर्टेंट अपडेट ये है कि जहां पहले स्टूडेंट्स को कक्षा 11वीं में सब्जेक्ट सिलेक्ट करने होते थे, यानी कि 10th क्लास पास करने के बाद, अब सब्जेक्ट आप सिलेक्ट कर सकते हैं 9th क्लास से ही। तो 9th से 12th आप अपनी मर्जी के सब्जेक्ट्स पढ़ सकते हैं। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। तो नई Education Policy ने जो मैंडेटरी स्कूलिंग ईयर्स होते थे, जो राइट टू एजुकेशन के तहत भी पहले 6 से 14 साल के थे, अब एक तरह से उन्हें 3 से 18 साल का कर दिया है। ध्यान रखिए, अभी तक संविधान में कोई संशोधन नहीं किया गया है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि आने वाले कुछ सालों में अमेंडमेंट लाया जा सकता है। अभी तक कोई सरकार ने प्लान नहीं बताया है। लेकिन इस पूरे पैटर्न का एक क्रिटिसिज्म हो रहा है, वो ये कि सरकार अभी जो प्री प्राइमरी स्टेज है उसके लिए आंगनवाड़ी पर निर्भर कर रही है। जो आंगनवाड़ी सेंटर्स हैं बच्चों को वहां पर पढ़ाया जाएगा। ऑलरेडी कई राज्य इस पैटर्न को फॉलो कर रहे थे कि आंगनवाड़ी सेंटर्स में छोटे बच्चों को थोड़ा बहुत पढ़ाया जाए। स्पेशली राजस्थान में ये हो रहा था, क्योंकि मैं राजस्थान में रहता हूं तो मुझे यहाँ का पता है। तो राजस्थान में ये कोशिश ऑलरेडी जारी थी, अब सरकार इसे फॉर्मलाइज करेगी। सरकार early childhood care and education यानी ECCE के लिए आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं पर निर्भर कर रही है और ये इस पूरी स्कीम का एक बड़ा क्रिटिसिज्म है, क्योंकि आंगनवाड़ी कार्यकर्ता ना तो पढ़ाने के लिए ट्रेंड है, ना ही इक्विप्ड है, ना उनके पास संसाधन है बच्चों को पढ़ाने के लिए, ना ही उनकी कोई ट्रेनिंग हो रखी है, जैसे कि बीएड की डिग्री होती है वो उन्होंने नहीं करी हुई है। तो सरकार ने यह कहा है कि हम इन आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं की ट्रेनिंग करवाएंगे। तो जो ट्वेल्थ पास आंगनवाड़ी कार्यकर्ता हैं उन्हें छह महीने का एक सर्टिफिकेट कोर्स करवाया जाएगा, जो उससे भी कम क्वालिफिकेशन के हैं उनको एक साल का डिप्लोमा प्रोग्राम करवाया जाएगा ताकि वो बेसिक समझ पाएं ईसीसीई का और बच्चों को पढ़ा पाएं। लेकिन ये वाला जो पैटर्न है इसको लेकर सरकार का क्रिटिसिज्म हो रहा है। अगला बड़ा बदलाव है बोर्ड exam के पैटर्न्स में। मुझे लगता है कि आप में से कई लोग तो यहाँ पर केवल यही जानने आए हैं कि बोर्ड exam के साथ क्या होगा। तो देखिए, टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के बोर्ड exam कंटिन्यू रहेंगे, दोनों कक्षाओं में बोर्ड exam होंगे, लेकिन इनकी अहमियत को कम कर दिया जाएगा। जैसे अभी होता है ना कि टेंथ क्लास के exam मार्क्स के बेसिस पर इलेवेंथ ट्वेल्थ में एडमिशन मिलता है, स्ट्रीम चूज करनी होती है, ये पैटर्न चेंज होगा। ट्वेल्थ क्लास के परसेंटेज की भी अहमियत है, उसको थोड़ा सा कम किया जाएगा। बोर्ड exam में जो फोकस रहेगा वो उस पर होगा कि आपकी नॉलेज कैसी है और आप उसको अप्लाई कैसे कर रहे हो रियल वर्ल्ड में। तो पैटर्न थोड़ा सा बदलेगा डेफिनेटली, और साल में दो बार बोर्ड exam करवाए जाएंगे, जिनमें आपका अच्छा स्कोर आता है उसका आप स्कोर फाइनल मान सकते हैं। तो इससे एक एंग्जाइटी कम होगी। अगर किसी का एक बार बोर्ड exam खराब हो गया तो वो सेकंड टाइम अपना सुधार कर सकता है। एक और बहुत अच्छा बदलाव ये लाया गया है कि जिस सब्जेक्ट में आपको लगता है कि आप कमजोर हैं तो वहां पर आपको चॉइस दी जाएगी कि आप एडवांस या फिर उससे थोड़े नीचे लेवल का exam सिलेक्ट कर सकें। मान लो कि आप टेंथ क्लास में हैं लेकिन आपकी मैथ्स कमजोर है, आप गणित से घबराते हैं, तो आपके पास एक ऑप्शन रहेगा कि आप मैथमेटिक्स एडवांस लेवल या मैथमेटिक्स मीडियम लेवल दोनों में से एक सिलेक्ट कर लें कि किसका exam आपको देना है। तो जो भी आप सिलेक्ट करेंगे उसका आपको बोर्ड exam देना होगा और वही आपकी मार्कशीट पर एंटर रहेगा। मान लो कि आप डिसाइड कर चुके हो कि आगे आपको फोटोग्राफी में अपना करियर बनाना है, आपको मालूम है कि मैथमेटिक्स आपके बहुत ज्यादा काम की नहीं रहने वाली है, तो आप एडवांस मैथमेटिक्स की जगह मीडियम लेवल की मैथमेटिक्स सिलेक्ट कर सकते हैं, तो उससे आपकी मैथ्स सब्जेक्ट को लेकर एंग्जाइटी कम हो जाएगी। ये मैं केवल एग्जांपल दे रहा हूं मैथ्स का, अन्य सब्जेक्ट्स में भी ये सिस्टम लागू किया जाएगा। क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में जिस तरह से अभी तक स्ट्रीम का सिलेक्शन होता था, आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स, ये हार्ड सेपरेशन खत्म हो जाएगा। अब आप चाहें तो आप साइंस के सब्जेक्ट्स जैसे कि फिजिक्स और केमिस्ट्री के साथ हिस्ट्री या पॉलिटिकल साइंस भी पढ़ सकते हैं, या फिर आप ह्यूमैनिटीज के सब्जेक्ट्स के साथ कॉमर्स के सब्जेक्ट्स भी कंबाइन कर सकते हैं। तो ये ऑप्शन अब दिया जाएगा, there will be no hard separation amongst the subjects. और एक और इंपॉर्टेंट अपडेट ये है कि यहां पर जो को करिकुलर एक्टिविटीज हैं या फिर स्पोर्ट्स के सब्जेक्ट्स हैं उनको भी बराबर वेटेज दिया जाएगा, उनको भी एज सब्जेक्ट्स काउंट किया जाएगा, इक्वल टू फिजिक्स और इक्वल टू हिस्ट्री और equal to political science. Student के असेसमेंट यानी मार्किंग में भी एक बड़ा बदलाव लाया जाएगा कि पीयर असेसमेंट को इंक्लूड किया जाए। जैसे कि स्टूडेंट्स क्लास में एक दूसरे को भी मार्क्स देंगे कि उसका परफॉर्मेंस कैसा है, उसकी लर्निंग कैसी है, तो पीयर्स और टीचर्स दोनों के द्वारा रिव्यू दिया जाएगा।
और analytical skill, critical thinking, conceptual clarity पर ज्यादा ध्यान होगा, ना कि रोट लर्निंग पर। ये सभी बदलाव कब तक लागू किए जाएंगे? तो एनईपी में ये लिखा गया है कि जो भी सिलेबस में बदलाव होंगे, टीचर्स की ट्रेनिंग में बदलाव होंगे, उन सभी को तुरंत चालू किया जाएगा ताकि असेसमेंट सिस्टम का बदलाव 2022-2023 एकेडमिक सेशन तक लागू किया जा सके। यानी कि इसका मतलब क्या है, अगर आप अभी टेंथ क्लास पास करके इलेवेंथ में आए हैं तो आप बोर्ड exam देंगे ट्वेल्थ क्लास का 2022 में, तो तब तक ये चेंजेस लागू किए जाने की संभावना कम है। एटलीस्ट 2-3 साल का समय लग ही जाता है इस तरह की बड़ी पॉलिसीज को लागू होने में। तो आप ट्वेल्थ बोर्ड का exam शायद पुराने पैटर्न पर ही देंगे। हाँ, अगर सरकार बहुत ही तेजी के साथ काम करती है तो हो सकता है 22 वाला बोर्ड exam नए पैटर्न पर हो, लेकिन मुझे इसकी संभावना नजर नहीं आती है। जो 2023 में बोर्ड एग्जाम्स देंगे वो नए पैटर्न से होने की संभावना बनी है। तो अगर आप मान लो अभी एट्थ क्लास में आए हो तो आप eighth, ninth, tenth, tenth class का जो आप बोर्ड exam दोगे वो 2023 में नए पैटर्न पर हो सकता है। तो उस अनुसार आप अपनी क्लास कैलकुलेट कर लेना। करिकुलम में भी बदलाव लाया जाएगा। National curricular framework for school education NCFSE 2020-21 का काम ऑलरेडी शुरू हो चुका है। NCERT सिलेबस में बड़े बदलाव करने वाली है और ये बदलाव अगर 2021 तक हो जाते हैं तो फिर 2022-23 वाले सेशन में जो असेसमेंट के चेंजेस हैं वो लागू किए जा सकते हैं। एनईपी का टारगेट है कि फाउंडेशनल लेवल पर, यानी कि जो प्राइमरी स्कूल का लेवल है वहां पर 100% लिटरेसी आ जाए, यूनिवर्सल लिटरेसी आ जाए 2025 तक। स्टूडेंट टीचर रेशियो 30:1 करने का टारगेट है और दीक्षा पोर्टल जो ऑलरेडी चालू है वो टीचर्स को ट्रेन करने के लिए मेनली लॉन्च किया गया है, उसको भी और हाई क्वालिटी रिसोर्सेज उसमें जोड़े जाएंगे। इसके अलावा भी कई छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं जो मैं सभी यहाँ पर डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, मैं केवल जो बड़े-बड़े मेजर पॉइंट्स हैं जो एज स्टूडेंट्स आप लोगों को इफेक्ट करेंगे उनके बारे में चर्चा करूंगा। शिक्षा नीति में 2035 के लिए कुछ ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो के टारगेट सेट किए गए हैं। इस ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो का मतलब क्या होता है, इसको एक उदाहरण के साथ समझो। मान लो कि किसी एक डिस्ट्रिक्ट में 1000 बच्चे ऐसे हैं जो 3 साल के हुए हैं अभी, यानी कि उनका स्कूल में एडमिशन करवाया जा सकता है। अब इनमें से अगर 900 बच्चों का ही एडमिशन कराया जाता है तो हम कहेंगे कि प्राइमरी लेवल पर ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो है 90%, यानी कि कितने प्रतिशत बच्चे जो स्कूल जा सकते हैं वो स्कूल में हैं। तो अभी भारत में जो प्राइमरी ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो है वो तो काफी अच्छा है, कई जगह पर 100% के आसपास भी चलता है। लेकिन हमारे यहाँ पर जो जैसे जैसे कक्षा आगे बढ़ती जाती है, यानी कि मिडिल स्कूल आता है, फिर सेकेंडरी स्कूल आता है, वहां तक ये रेशियो गिर जाता है। जैसे इस वक्त कक्षा 11वीं और 12वीं में एनरोलमेंट रेशियो 56% है, यानी कि इन हजार में से केवल 565 बच्चे हैं जो 11th क्लास में एडमिशन लेते हैं। तो सरकार चाहती है कि 2035 तक ये रेशियो 100% हो जाए, यानी कि जो भी बच्चा प्राइमरी स्कूल में आता है वो सेकेंडरी स्कूल भी खत्म करके बाहर निकले। अभी हमारे यहाँ ये रेशियो गिर जाता है, मिडिल स्कूल में अराउंड 80% हो जाता है, फिर सेकेंडरी स्कूल में 55-56% के आसपास रहता है। फिर बात करते हैं हायर एजुकेशन की, यानी कॉलेज डिग्री। तो कॉलेज डिग्री में अभी एनरोलमेंट रेशियो क्या है, 26%, यानी कि अगर यहां पर 1000 बच्चे थे तो यहां आते आते कॉलेज डिग्री लेते समय केवल 26% ये आंकड़ा रह जाता है, 260।
तो हायर एजुकेशन में ये रेशियो 50% हो। तो अगर ये रेशियो जस्ट डबल करना है तो इसके लिए हमें कॉलेजेस की संख्या भी डबल करनी पड़ेगी, दोगुनी करनी पड़ेगी। अब बात करते हैं भाषा की। जिस भाषा में बच्चों को पढ़ाई करवाई जाती है वो हमेशा से कंट्रोवर्शियल रहा है, चाहे वो नई शिक्षा नीति हो या फिर पुरानी शिक्षा नीतियां हो। 1966 में इसको लेकर तमिलनाडु में काफ़ी प्रोटेस्ट भी हुए थे। तो अभी लेटेस्ट Education Policy ये कहती है कि बच्चों की पढ़ाई जितना हो सके उनकी मातृभाषा में होनी चाहिए। The medium of instruction must be the mother tongue. Exact line ये लिखी गई है, आप एक बार इसे पॉज करके पढ़िएगा जरूर। Wherever possible the medium of instruction until at least grade 5 but preferably till grade 8 and beyond will be the home language, mother tongue, local language और रीजनल लैंग्वेज। यानी कि जहां तक हो सके क्लास फिफ्थ तक तो करना ही है और हो सके तो क्लास 8 तक मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन, जिस भाषा में बच्चों को पढ़ाया जाता है वो या तो मातृभाषा हो या फिर जो भी उस एरिया की, क्षेत्र की लोकल भाषा है। और ये भाषा आगे भी पढ़ाई जानी चाहिए क्लास फिफ्थ या एट्थ के बाद भी as a language wherever possible. This will be followed by both public and private school, यानी सरकारी और प्राइवेट स्कूल दोनों में ही ये पॉलिसी फॉलो होनी चाहिए। यहां पर कीवर्ड है वेर एवर पॉसिबल, यानी जहां तक हो सके। ये शब्द इसलिए इस्तेमाल किया गया है Education Policy में क्योंकि शिक्षा एक कॉन्करेंट लिस्ट का सब्जेक्ट है, उस पर राज्य और केंद्र दोनों ही कानून बना सकते हैं। तो केंद्र सरकार राज्य सरकारों को बाध्य नहीं कर सकती, कंपलसरी नहीं बना सकती कि आप इस भाषा में पढ़ाई करवाएं। एनईपी में यह भी लिखा है कि रिसर्च बताता है कि बच्चे भाषा को बहुत जल्दी पिकअप करते हैं अगर 2 से 8 साल की उम्र के बीच में उन्हें वो भाषाएं सिखाई जाए, और मल्टीलिंगुअलिज्म के कॉग्निटिव बेनिफिट होते हैं, उन बच्चों का दिमाग तेज चलता है जो एक से ज़्यादा भाषाएं जानते हैं। तो यंग स्टूडेंट्स को जल्द, जितना जल्दी हो सके अलग-अलग भाषाओं का एक्सपोजर मिलना ज़रूरी है। तो यहाँ पर जो भविष्य में पढ़ाई होगी उसमें डेफिनेटली सरकारें कोशिश ये करेंगी कि जो मातृभाषा है उसमें प्राइमरी एजुकेशन दी जाए, फोकस उस पर रहेगा। लेकिन अब इसमें थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल रहता है। तो पुरानी शिक्षा नीति में ये थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला लाया गया था और अभी ये कंटिन्यू किया जाएगा। नई शिक्षा नीति ये कहती है कि इन तीन भाषाओं में से कम से कम दो भाषाएं भारतीय भाषाएं होनी चाहिए, इंडियन लैंग्वेजेस होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर तमिलनाडु में एक भाषा पढ़ाई जा रही है तमिल एज अ लैंग्वेज, दूसरी भाषा पढ़ाई जा रही है इंग्लिश, तो तीसरी भाषा फ्रेंच नहीं हो सकती क्योंकि ये दो भारत के बाहर की भाषाएं हो गई। तो तीसरी भाषा या तो अब कन्नड़ा हो सकती है या फिर मलयालम हो सकती है, हिंदी हो सकती है, संस्कृत हो सकती है, कोई भी भाषा हो लेकिन भारत की होनी जरूरी है। तो ये थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला में एक छोटा सा अपडेट आया है, लेकिन यहां पर भी केवल ये रिकमेंडेशन है। एनईपी रिकमेंड कर रहा है कि मदर टंग में पढ़ाई होनी चाहिए, इसको कंपलसरी केंद्र सरकार नहीं बना सकती। तो ये कितना इंप्लीमेंट किया जाता है ये राज्यों पर निर्भर करेगा। जैसे कि आपको बताऊं, अभी रिसेंटली आंध्र प्रदेश ने ये तय किया कि उसके सभी सरकारी स्कूलों में पढ़ाई का जो माध्यम है वो अंग्रेजी होगा।
आंध्र प्रदेश ने इस मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन चेंज कर दिया है, तेलुगु के बजाय इंग्लिश मीडियम में बच्चों की सरकारी स्कूलों में पढ़ाई करवाई जाएगी। पिछले साल जब एनईपी का ड्राफ्ट रिलीज किया गया था केंद्र सरकार के द्वारा, उस समय इस थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला में ये, ये लिखा गया था कि एक भाषा हिंदी होनी जरूरी है। जब दक्षिण भारत के राज्य और पश्चिम बंगाल जैसे राज्यों से बैकलैश आया तो अब फाइनल जो ड्राफ्ट आया है उसमें ये कंपल्शन हटा दिया गया है कि तीसरी भाषा हिंदी होनी जरूरी नहीं है। प्राइमरी कक्षाओं में शिक्षा का माध्यम मातृभाषा हो, इसको लेकर थोड़ा सा क्रिटिसिज्म भी हो रहा है इस पॉलिसी का। समझिए क्यों। देखिए, उत्तर भारत में मदर टंग क्या होगी, ज्यादातर राज्य हिंदी माध्यम से पढ़ाई करवाएंगे। दक्षिण भारत के राज्य जैसे कि तमिलनाडु में तमिल माध्यम होगा, केरला में मलयालम होगी, कर्नाटका में कन्नड़ा होगी। अब यहां पर सरकारी स्कूलों में तो ये मातृभाषा में आप पढ़ाई करवा सकते हैं, लेकिन प्राइवेट स्कूल जो हैं उनको कंपलसरी ये रूल फॉलो नहीं करवाया जा सकता। और देश के जो कई सारे इंग्लिश मीडियम स्कूल हैं वो तो इसको डेफिनेटली नहीं फॉलो करेंगे। तो अब यहां पर क्या हो जाता है, एक अनइक्वल लर्निंग पैटर्न सामने आता है। जो बच्चे इंग्लिश मीडियम प्राइवेट स्कूलों में जा रहे हैं या फिर जो आंध्र प्रदेश के सरकारी स्कूलों में जा रहे हैं वो तो इंग्लिश माध्यम में पढ़ाई करेंगे और आगे चलकर उनको थोड़ा सा बेनिफिट मिलेगा। डेफिनेटली जो टेक्नोलॉजी वाले फील्ड हैं, साइंस है, इंटरनेट है, इन सभी में डोमिनेंट भाषा इंग्लिश है, तो आगे चलकर उनको थोड़ा सा बेनिफिट मिलेगा, ये एक सच्चाई है। और दूसरी ओर जो मातृभाषा में पढ़े हुए बच्चे हैं उनको एक डिसएडवांटेज रहेगा। तो अनइक्वल लर्निंग यहां पर प्राइमरी एजुकेशन से ही शुरू हो जाएगी और हर स्टेट में ये वेरिएशन आएगा। कल को आंध्र प्रदेश के बच्चे आज से 20 साल बाद तमिलनाडु के बच्चों से इंग्लिश ज्यादा बेहतर बोल पाएंगे, ज्यादा बेहतर लिख पाएंगे, क्योंकि उन्होंने प्राइमरी क्लासेस से वो भाषा पढ़ी है, तो उन्हें नौकरियों में जहां पर इंग्लिश लैंग्वेज कंपलसरी होगी वहां बेनिफिट मिलेगा। और एक क्लास डिवाइड भी इसमें आता है, क्योंकि आप देखिए अपर मिडिल क्लास और अपर क्लास के जो लोग हैं वो अपने बच्चों को इंग्लिश मीडियम स्कूलों में ही भेजते हैं, चाहे कोई बड़ा मंत्री हो, नेता हो, सब इंग्लिश मीडियम स्कूलों में ही अपने को, अपने बच्चों को भेजना प्रेफर करते हैं। ये क्लास डिवाइड क्यों है कि जो गरीब है, जो सरकारी स्कूल में जाएगा वो मातृभाषा में पढ़े, चाहे वो कोई भी भाषा हो, हिंदी, तमिल, तेलुगु, लेकिन जो अमीर बच्चे हैं वो इंग्लिश भाषा में पढ़ें। तो ये एक क्लास डिवाइड सामने आता है। एक समस्या उन लोगों के लिए भी आ सकती है जिनकी जॉब्स ट्रांसफरेबल है। तो अगर उनका ट्रांसफर मान लो कि उत्तर प्रदेश से तमिलनाडु कर दिया जाता है, कोई भी केंद्र सरकार की नौकरी है, तो उनके बच्चे जहां हिंदी मीडियम में पढ़ते आ रहे थे वो अचानक से तमिल भाषा में कैसे पढ़ेंगे? मान लो ट्रांसफर हो जाता है पश्चिम बंगाल में तो बंगाली भाषा में पढ़ना पड़ेगा। तो ऐसे में उनके बच्चों के सामने थोड़ी सी समस्या आ सकती है। इस पूरे क्रिटिसिज्म का एक काउंटर आर्ग्यूमेंट भी है, वो ये कि जो बच्चे अपनी मातृभाषा में सीखते हैं, नॉलेज गेन करते हैं, उनको काफी आसानी होती है, वो चीजों को जल्दी ग्रास्प कर सकते हैं। मातृभाषा में सीखना बहुत ही आसान होता है कंपेयर टू अदर लैंग्वेज। तो ये एक बहुत बड़ा इसका बेनिफिट रहेगा अगर मातृभाषा में बच्चों को पढ़ाया जाता है। अब ये एक एंडलेस डिबेट है कि मातृभाषा का जो लर्निंग बेनिफिट है वो आगे जाकर इंग्लिश लैंग्वेज के बेनिफिट को बीट करता है, उसे पीछे छोड़ता है या नहीं। जब वो बच्चा 15 साल बाद नौकरी के लिए जाएगा तो क्या उसकी ये जो प्राइमरी एजुकेशन में अच्छी नॉलेज थी ये उसको जॉब दिला पाएगी, या फिर इंग्लिश लैंग्वेज का अगर उसे बेहतर ज्ञान होता तो क्या वो उसे जॉब दिला पाता।
स्कूल से आगे बढ़ते हैं। कॉलेज में दाखिले के लिए देश में कई तरह के एग्जाम्स होते हैं, एंट्रेंस exam होते हैं, कहीं पर कट ऑफ ली जाती है डायरेक्टली ट्वेल्थ क्लास के परसेंटेज के बेसिस पर। तो ये वाला जो सिस्टम है इसको स्ट्रीमलाइन किया जाएगा एक कॉमन एंट्रेंस exam के माध्यम से। तो देश के जितने भी स्कूल से पास होने वाले बच्चे हैं वो एक कॉमन exam देंगे जिसका नाम होगा सीईई। इसे कंडक्ट करवाएगा नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए, और इसका जो स्कोर होगा वो देश भर की यूनिवर्सिटीज एक्सेप्ट करेंगी। तो आपको केवल एक exam देना है, सीईई का exam, और उसको लेकर आप देश में तमिलनाडु से लेकर जम्मू कश्मीर की किसी भी यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर सकते हैं और उसके बेसिस पर आपका एडमिशन होगा। अब इसमें देखो एनटीए में कैसा पेपर होगा, एक शायद कॉमन एप्टीट्यूड टेस्ट रखा जाएगा और दूसरा एक पेपर होगा वो आपके सब्जेक्ट के अनुसार होगा। तो अगर आपको हिस्ट्री में बीए करना है तो एक पेपर हिस्ट्री का होगा और एक कॉमन एप्टीट्यूड टेस्ट होगा। और ये सीईई साल में दो बार कंडक्ट करवाया जाएगा ताकि अगर एक बार आपका पेपर अच्छा नहीं हुआ, आपका पेपर बिगड़ गया, तो आपको पूरे एक साल वेट करने की आवश्यकता नहीं है। छह महीने बाद फिर से दीजिए, बेहतर स्कोर कीजिए और एडमिशन ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक आपको पॉइंट बता दूं कि जितने प्रोफेशनल कोर्सेज हैं, मेडिकल, लीगल, इंजीनियरिंग, आईआईटीज, इनके लिए exam अलग ही होगा, वो शायद सीईई में शामिल नहीं होंगे क्योंकि ऑलरेडी इनके लिए एग्जाम्स एनटीए द्वारा कंडक्ट करवाया जा रहा है। इस पूरे फ्रेमवर्क का भी एक सबसे बड़ा क्रिटिसिज्म यही है कि यह देश के सभी यूनिवर्सिटीज पे मैंडेटरी नहीं होगा। अब जब तक कुछ भी बाध्यकारी नहीं है, कंपलसरी नहीं है, तो मान के चलो कि जितनी बड़ी और फेमस यूनिवर्सिटीज हैं वो इसको फॉलो नहीं करने वाली हैं, क्योंकि वो अपना खुद का फॉर्म निकालती हैं, उसका एंट्रेंस टेस्ट लेती हैं, उससे पैसा आता है, रेवेन्यू आता है, वो उसको क्यों छोड़ना चाहेंगे। तो जब तक ये कंपलसरी नहीं होगा तब तक इसको सारे यूनिवर्सिटी फॉलो नहीं करने वाले हैं। अब बात करते हैं देश के उच्च शिक्षण संस्थाओं के मैनेजमेंट के बारे में। तो इस वक्त देश में यूजीसी नाम की एक संस्था है जो हमारे यूनिवर्सिटीज को गवर्न करती है, लेकिन अब उसकी जगह आएगा higher education commission of India. इसको लेकर मैंने दो साल पहले भी एक वीडियो बनाया था, क्योंकि जब ड्राफ्ट रिलीज हुआ था इस Education Policy का तब एचईसीआई का काफी डिस्कशन हुआ था। उस इस वीडियो को आप देख सकते हैं अगर आप चाहें तो, कि दोनों में डिफरेंसेस क्या हैं ये समझने के लिए। ब्रीफली मैं आपको बता देता हूं कि अभी देश में अलग-अलग तरह की संस्थाएं हैं, जैसे मेडिकल एजुकेशन, मेडिकल कॉलेजेस को रेगुलेट करने के लिए अलग बॉडी है, लीगल कॉलेजेस के लिए एक अलग बॉडी है, वो सभी समाप्त हो जाएंगी और उनकी जगह एक कमीशन होगा, higher education commission of India, जो सारे हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स को गवर्न करेगा। और धीरे-धीरे टारगेट ये है कि पंद्रह सालों में जितने भी अफिलिएशंस हैं वो खत्म कर दिए जाएं। जैसे अभी क्या होता है, आप अगर कर्नाटक में हैं तो वहां पर एक Rajiv Gandhi university of health sciences है। अब उस आर जी यू एच एस में कर्नाटका के न जाने कितने कॉलेजेस अफिलिएटेड हैं। तो अब ये होगा कि वो सारे एफिलिएशन समाप्त होंगे और सभी यूनिवर्सिटीज को और कॉलेजेस को ऑटोनॉमी दी जाएगी कि उनको किसी दूर दराज की यूनिवर्सिटी से एफिलिएशन होना जरूरी नहीं है, वो अपने हिसाब से स्वायत्तता से अपने कोर्सेज चला सकते हैं, डिग्रीज को दे सकते हैं। लेकिन ये एक दिन में नहीं होगा, पंद्रह साल का टारगेट है कि धीरे-धीरे ये एफिलिएशन वाला सिस्टम खत्म किया जाएगा।
दूसरा बड़ा बदलाव है कि यूनिवर्सिटीज को और कॉलेजेस को मल्टी डिसिप्लिनरी बनाया जाएगा। अभी क्या होता है, जैसे कि देश में आईआईटी स्थापित हैं तो आईआईटी केवल इंजीनियरिंग की पढ़ाई करवाते हैं, लेकिन अब कुछ आईआईटीज में ह्यूमैनिटीज के डिपार्टमेंट भी चालू हो चुके हैं, जैसे आईआईटी दिल्ली है, आईआईटी खड़गपुर है। अब कोशिश ये है कि सभी यूनिवर्सिटीज मल्टी डिसिप्लिनरी बने। ऐसा नहीं है कि कोई एक कॉलेज कॉमर्स का है तो वो कॉमर्स का ही बना रहेगा। जैसे पहले होता था कि शहर में आर्ट्स कॉलेज है, वहां पर केवल बीए आर्ट्स की पढ़ाई होती है, लेकिन अब जितने भी कॉलेजेस हैं वो मल्टी डिसिप्लिनरी बनेंगे, जहां पर सभी स्ट्रीम, कई तरह के सब्जेक्ट्स अवेलेबल हों और उनमें स्टूडेंट्स के पास ऑप्शन हो कि वो अलग-अलग सब्जेक्ट्स लेकर पढ़ाई कर सकें। और ये मल्टी डिसिप्लिनरी बनाने का जो टारगेट है ये 2040 का है। एक और काफी एम्बिशियस टारगेट है कि देश के हर डिस्ट्रिक्ट में एक यूनिवर्सिटी हो, और एक डिस्ट्रिक्ट में नहीं तो कम से कम नियर एवरी डिस्ट्रिक्ट, ये एग्जैक्ट शब्द इस्तेमाल किए गए हैं, एक यूनिवर्सिटी हर डिस्ट्रिक्ट में होने का टारगेट है। फिर उच्च शिक्षण संस्थाओं में भी जो पढ़ाई का माध्यम है वो लोकल इंडियन लैंग्वेजेस हो, ना कि केवल इंग्लिश, इसके लिए भी प्रयत्न किए जाएंगे। और फैकल्टी और इंस्टीट्यूशनल ऑटोनॉमी, यानी कि स्वायत्तता प्रदान करी जाएगी सभी इंस्टीट्यूशंस को। मैंने आपको बताया 15 साल में एफिलिएशंस भी खत्म करने का टारगेट है। नेशनल रिसर्च Foundation एस्टैब्लिश किया जाएगा जो देश में रिसर्च को फंड करेगा। एक्टिवली कई यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस में रिसर्च फंड लगाए, डेवलप किए जाएंगे और इससे देश में रिसर्च को बढ़ावा मिलेगा। ओवरऑल जितना भी गवर्नेंस स्ट्रक्चर है वो लाइट बट टाइट के फॉर्मूले पर चलेगा। ये शब्द मैं नहीं बोल रहा हूं, ये एनईपी के अंदर लिखे गए हैं कि light but tight governance, regulation by a single regulator for higher education. और उसके अलावा देखो फैकल्टी और स्टूडेंट की पढ़ाई से रिलेटेड, पेडागॉगी से रिलेटेड कई सारे पॉइंट्स हैं जो मैं रिपीट नहीं करना चाहता हूं। They are very generic points, you can pause and read them. अगला बड़ा बदलाव है 4 साल के अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज। अभी क्या होता है कि B A, B com, B S C ये सारी डिग्रीज 3 साल की होती हैं, उसके बाद 2 साल का मास्टर्स होता है, लेकिन अब इसमें थोड़ा सा बदलाव किया गया है। अंडर ग्रेजुएट डिग्री 4 साल की होगी और इसमें मल्टीपल एग्जिट ऑप्शन होंगे। एग्जिट ऑप्शन का क्या मतलब है? मान लो उदाहरण के तौर पर मैंने एडमिशन लिया बीए हिस्ट्री ऑनर्स में, 3 साल का कोर्स है बीए हिस्ट्री ऑनर्स, लेकिन मुझे 1 साल बाद हिस्ट्री में बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं रहता है, मुझे लगता है कि मैंने गलती कर दी, तो मैं ये कोर्स छोड़ देना चाहता हूँ। तो मैं अगर 1 साल बाद ये कोर्स छोड़ता हूँ तो भी मुझे सर्टिफिकेट मिलेगा कि मैंने बीए हिस्ट्री ऑनर्स का सर्टिफिकेट कोर्स मुझे मैंने कंप्लीट किया है। अगर मैं 2 साल बाद डिग्री छोड़ता हूं तो मुझे एडवांस डिप्लोमा मिलेगा। अगर मैं 3 साल पूरा करता हूं तो मुझे बैचलर्स डिग्री मिलेगी। और अगर मुझे हिस्ट्री इतनी पसंद है कि मैंने 3 साल बैचलर्स डिग्री लेने के बाद 1 साल और पढ़ाई जारी रखी और मैंने कुछ रिसर्च कर लिया, कोई रिसर्च पेपर्स पब्लिश कर दिए, तो वो 4 साल में बैचलर्स डिग्री विद रिसर्च कहलाएगी। तो ये मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया है हिस्ट्री का, ये सभी स्ट्रीम्स में होगा। यानी कि आप चाहें तो बीच में पढ़ाई छोड़ सकते हैं 2 साल बाद, तो ऐसा नहीं है कि आपका 0 माना जाएगा, आप, आपकी डिग्री वेस्ट चली गई, आपके 2 साल खराब हो गए, जी नहीं, आपको उस सब्जेक्ट में भी डिप्लोमा मिलेगा। उसके बाद हो सकता है कि आप 2 साल बाद स्ट्रीम चेंज करके कोई और, अ, 3 साल की डिग्री करने चले जाएं, तो दैट इज कंप्लीटली ओके।
एक और बदलाव इसी स्कीम में लाया गया है एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट के रूप में, यानी कि आपने जितने सब्जेक्ट जितने समय पढ़े हैं उनका आपका क्रेडिट स्कोर गिना जाएगा और वो स्कोर आपका हमेशा मान्य रहेगा। मान लो कि आपने एक साल सर्टिफिकेट कोर्स किया, घर में परिस्थितियां सही नहीं थी, आपने कोर्स छोड़ दिया, तो यहां पर सोचो 10 क्रेडिट आपने हासिल कर लिए और पूरी डिग्री के लिए आपको चाहिए 40 क्रेडिट। तो अब बाकी के 30 क्रेडिट हासिल करने के लिए आप 5 साल बाद या 10 साल बाद भी कॉलेज में जाकर उन्हें हासिल कर सकते हो और वो एक कॉलेज से दूसरे कॉलेज में भी जाकर किया जा सकता है। तो ये जो मैं हूं ना फिल्म में बताया गया था ना कि शाहरुख खान बहुत सालों बाद कॉलेज में पढ़ाई पूरी करने आता है, तो वो असलियत में किया जा सकेगा। तो मैं हूं ना रियल लाइफ में पॉसिबल है with academic bank of credit. अगला बड़ा बदलाव है कि मास्टर्स ऑफ फिलोसॉफी के कोर्स को या डिग्री को खत्म कर दिया गया है। जिन्हें नहीं पता उन्हें बता देता हूं कि एमफिल होता क्या है। भारत में पहले आप बीए करते हैं, फिर एमए करते हैं, फिर डायरेक्टली पीएचडी करने से पहले बीच में एक एमफिल की डिग्री और होती थी। अब विदेशी देशों में, विदेशी कॉलेजेस में जनरली एमए मास्टर्स के बाद डायरेक्टली पीएचडी होता है, लेकिन पीएचडी में रिसर्च वर्क इतना ज़्यादा होता है कि उसके लिए स्टूडेंट्स तैयार नहीं होते। तो भारत जैसे कुछ देशों में ये एमफिल नाम की डिग्री है जिसमें आपको रिसर्च वर्क करना पड़ता है और आपको ये पीएचडी के लिए तैयार कर देती है। तो ये एक तरह से मिडिल रिसर्च डिग्री है between a masters and a PhD. लेकिन होता यह है कि एमफिल वाले ज़्यादातर छात्र एमफिल में एडमिशन लेते हैं और अल्टीमेटली वो पीएचडी प्रोग्राम ही ज्वाइन कर लेते हैं। तो एमफिल की डिग्री को इसीलिए समाप्त किया जा रहा है। अब नई स्कीम में ये होगा कि अगर आपने 4 साल वाला बीए किया है, यानी कि डिग्री अलॉन्ग विद रिसर्च, तो उसके बाद आपको केवल 1 साल का एमए करना है और आप डायरेक्टली पीएचडी में एडमिशन ले सकते हो। अगर आपने 3 साल वाला बीए कोर्स किया है तो फिर आप 2 साल का मास्टर्स कीजिए और बाय द वे मास्टर्स के अंदर भी रिसर्च वर्क अब ऐड किया जाएगा, फिर आप डायरेक्टली पीएचडी में एडमिशन ले सकते हो। तो अभी जो छात्र एमफिल कर रहे हैं उनकी डिग्री पर कोई असर नहीं आएगा, लेकिन आप मान के चलो कि नेक्स्ट एकेडमिक सेशन से एमफिल का एंट्रेंस बंद हो जाएगा, एमफिल में कोई भी एंट्रेंसेस नहीं होंगे। तो अगर आप मास्टर्स कर रहे हैं इस वक्त और आपका टारगेट एमफिल के लिए प्रिपेयर करना था तो थोड़ा सा अपना टारगेट बदलिए, पीएचडी की तरफ जाने का आप सोच सकते हैं। अगला अपडेट यह है कि विदेशी कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज भारत में अपना कैंपस खोल सकते हैं, यानी कि अब विदेशी यूनिवर्सिटीज भारत में पढ़ाई करवा सकती हैं। इसको भी क्रिटिसाइज किया जा रहा है कई लोगों के द्वारा कि ये फॉरेन शिक्षाविदों को या फिर फॉरेन यूनिवर्सिटीज के करिकुलम को भारत में लाना हो जाएगा, हमारी शिक्षा में विदेशियों का इन्वॉल्वमेंट नहीं होना चाहिए। विदेशियों का मतलब विदेशी यूनिवर्सिटीज का, ओके। और हायर एजुकेशन जो है वो अभी तक ग्रांट बेस्ड होती थी, वो अब लोन बेस्ड हो जाएगी। ग्रांट का मतलब है कि कॉलेजेस को ग्रांट मिलता है, यूनिवर्सिटीज को केंद्र सरकार के द्वारा पैसा दिया जाता है अपना एकेडमिक्स सस्टेन करने के लिए, अपना इंफ्रास्ट्रक्चर सस्टेन करने के लिए। तो अगर फॉरेन यूनिवर्सिटीज आई तो धीरे धीरे ये सिस्टम लोन बेस्ड हो जाएगा, क्योंकि इनकी फंडिंग तो छात्रों की फीस के द्वारा होगी, तो छात्र लेंगे लोन और उससे चुकाएंगे फीस और उसी से ये यूनिवर्सिटीज चलने वाली हैं।
Education policy कहती है कि टेक्नोलॉजी का एजुकेशन में इस्तेमाल बढ़ाया जाएगा, चाहे वो teaching, learning, assessment, education planning, कई फील्ड हैं जिनमें टेक्नोलॉजी का यूज बढ़ाया जा सकता है। एक national education technology forum NETF बनाया जाएगा और मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज को बढ़ावा दिया जाएगा। दिव्यांग फ्रेंडली एजुकेशनल सॉफ्टवेयर होंगे, e content various regional languages में 21वीं सदी के चैलेंजेस से निपटने के लिए वर्चुअल क्लासेस, वर्चुअल लैब्स होंगी, यहाँ पर बच्चे एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, ऑनलाइन असेसमेंट और ऑनलाइन exam भी होंगे। हालांकि ये पॉलिसी कोरोना वायरस पैंडेमिक के आने से पहले तैयार हो चुकी थी, लेकिन मुझे ऐसा फील होता है कि शायद ये कुछ पॉइंट्स ऐड किए गए हैं बाद में, ताकि कोविड नाइनटीन पैंडेमिक के बाद का जो सिनेरियो है उसमें भी शिक्षा को अडेप्ट करना होगा। शिक्षा नीति का अगला फोकस है टीचर रिक्रूटमेंट पर। एनईपी ये कहती है कि teacher must be at the centre of fundamental reforms in education system. जितने भी रिफॉर्म्स आ रहे हैं, जितने भी बदलाव आ रहे हैं, उनमें केंद्र में टीचर होना चाहिए। और नई Education Policy ऐसी हो जो शिक्षकों को समाज में सबसे रिस्पेक्टेड और सबसे एसेंशियल मेंबर्स के रूप में फिर से स्थापित करे, क्योंकि शिक्षक हमारी आने वाली पीढ़ी को बनाते हैं। They shape the next generation of citizens. तो शिक्षकों के रिक्रूटमेंट के लिए अभी जो exam होता है, टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, जो सी टेट होता है या फिर अलग-अलग राज्यों में जो टेट होते हैं, उनमें थोड़ा सा बदलाव लाया जाएगा, उनमें बेटर टेस्ट मटेरियल इस्तेमाल होगा, कंटेंट में थोड़ा सा बदलाव लाया जाएगा और सभी स्तर के लिए टीईटी आयोजित किया जाएगा, चाहे वो फाउंडेशनल, प्रेपरेटरी, मिडिल या सेकेंडरी स्तर के टीचर्स हों। एक बहुत इंपॉर्टेंट चेंज ये है कि अभी के टेट वाले एग्जिस्टिंग मॉडल में इंटरव्यू जोड़ा जाएगा, एक तरह से डेमोन्स्ट्रेशन या इंटरव्यू कहेंगे इसे, और यहाँ पर टीचर को लाइव डेमोन्स्ट्रेशन देना होगा कि वो कक्षा में कैसे पढ़ाएगा, उससे टीचर का पैशन और मोटिवेशन मालूम चलेगा। और ये प्रक्रिया सभी स्कूलों में होगी, चाहे वो पब्लिक हो या फिर प्राइवेट। इन डेमो क्लासेस या इंटरव्यू से स्टूडेंट्स कितना कंफर्टेबल हैं टीचर की भाषा को लेकर, ये भी मालूम चलेगा। और कोशिश ये रहेगी कि ऐसे टीचर्स हायर किए जाएं जो लोकल भाषा में बच्चों को समझा सकें। और एक बात और यहाँ पर ऐड कर दूं, शिक्षा नीति ये भी कहती है कि टीचर्स के जो ट्रांसफ़र हैं उनको कम किया जाए, तबादला इतना ना हो ताकि एक ही टीचर बच्चे को पढ़ाता रहे, उससे लर्निंग आउटकम थोड़ा सा बेटर होगा। टीचर्स की जो क्वालिफिकेशन होती है उसमें भी कुछ बदलाव लाया जाएगा। अभी दो साल का बीएड होता है, उसको चार साल का इंटीग्रेटेड बीएड कर दिया जाएगा। यानी कि आप ट्वेल्थ क्लास के बाद सीधा अगर शिक्षक बनना चाहते हैं तो चार साल की इंटीग्रेटेड बीएड डिग्री करके टीचिंग जॉब में जा सकते हैं। अभी क्या होता है, आपको ग्रेजुएशन करनी होती है तीन साल की, उसके बाद दो साल का बीएड का कोर्स होता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि जो ग्रेजुएशन करेंगे उनके लिए भी चार साल का एक कोर्स रहेगा। अब यही फ़ायदा है फोर ईयर और थ्री ईयर कोर्सेज का कि मान लो अगर आपने चार साल की रिसर्च वाली ग्रेजुएशन करी है तो यहाँ पर आपके लिए जो टीचिंग का कोर्स है ये दो साल या फिर एक साल का ही रखा जाएगा। अगर तीन साल का किया है तो थ्री प्लस टू का जो ओल्ड फार्मूला है वो भी कंटिन्यू रख सकते हैं। कुल मिलाकर अगर कोई डायरेक्टली टीचिंग लाइन में जाना चाहता है तो उसको एक नॉर्मल ग्रेजुएशन करने में वक्त ज़ाया करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली इंटीग्रेटेड बीएड के साथ वो आगे बढ़ सकता है।
और जो दो और एक साल का बीएड मैं आपको बता रहा हूँ उसके बारे में डिटेल कुछ इस प्रकार से है, आप देख सकते हैं यहाँ पर पॉज करके। फिर बात करते हैं शिक्षा पर होने वाले खर्च के बारे में। तो चाहे देश की 1968 की शिक्षा नीति हो या फिर 1986 की नीति हो या 2020 की लेटेस्ट Education Policy हो, सभी ने ये बात कही है कि देश में शिक्षा पर खर्च जीडीपी का 6% होना चाहिए। अब प्रॉब्लम यह है कि कभी भी ये टारगेट अचीव नहीं हो पाया है। तो ये अभी 4.43% के आसपास है जीडीपी का, और इसमें भी स्टेट और सेंटर दोनों को मिलाकर ये आता है आंकड़ा 4.43% का। तो ये टारगेट अचीव हो पाता है या नहीं, सब कुछ इंप्लीमेंटेशन पर निर्भर करेगा। तो इस फाइनेंस वाले मुद्दे का क्रिटिसिज्म बस यही है कि ये तो एक पुराना गोल है जिसको हमने फिर से सेम रखा है, उसे बढ़ाया भी नहीं है। तो जो पिछली दो पॉलिसी में भी हम अचीव नहीं कर पाए, क्या वो इस तीसरी पॉलिसी में अचीव कर पाएंगे या नहीं। फाइनली अगर हम ओवरऑल बात करें तो पूरी Education Policy का सबसे बड़ा ड्रॉबैक या क्रिटिसिज्म यही है कि ये एक ब्रॉड डायरेक्शन है, यानी कि ये केवल एक दिशा निर्देश है सभी राज्यों को, क्योंकि राज्यों में भी ये अधिकार हैं कि वो शिक्षा पर कानून बना सकते हैं। याद रखिए, education is a concurrent list subject, तो राज्यों को इस शिक्षा नीति को एग्जैक्टली फॉलो करना कंपलसरी नहीं है, उनके लिए मैंडेटरी नहीं है, वो चाहें तो अपनी अलग नीति भी फॉलो कर सकते हैं। हालांकि भारत की ये अच्छी बात है कि सभी राज्य और केंद्र सरकार जनरली शिक्षा के मामले पर कोलैबोरेटिव और कोऑपरेटिव अप्रोच रखते हैं, मिल बांट कर काम करना प्रेफर करते हैं। इस शिक्षा नीति का टारगेट है कि 2040 तक सभी टारगेट अचीव कर लिए जाएं, हासिल कर लिए जाएं। तो भारत में शिक्षा की दशा और दिशा आने वाले दो दशकों में इस नीति के द्वारा तय करी जाएगी। जैसे ही मानव संसाधन विकास मंत्रालय, आई एम सॉरी अब उसका नाम बदलकर एजुकेशन मिनिस्ट्री हो चुका है, तो जैसे ही शिक्षा मंत्रालय इस शिक्षा नीति का डिटेल्ड डॉक्यूमेंट रिलीज करता है, वैसे ही हम कोशिश करेंगे कि आपके लिए कुछ और वीडियोस लेकर आएं ऑन स्पेसिफिक टॉपिक। ये तो मैंने एक पूरा जनरलाइज्ड वीडियो बनाया है और इसके अंदर जो स्पेसिफिक टॉपिक्स हैं उन पर भी हम वीडियो आपके लिए ले आएंगे, जैसा कि आप लोग चाहते हैं, जैसा कि आप लोगों ने हमें मैसेज किया। Thank you very much for watching this, have a great day.